mp board के क्लास 10th के सभी विद्यार्थी, लो जी आपका गणित का यानी मैथ्स का आपका यहाँ पर पेपर में सोल्व कराने जा रहा हूँ। बढ़िया से आप मेहनत करेगा, अच्छे से पढ़िएगा, पूरे के पूरे नंबर आपको मिलने वाले हैं। ये प्रश्न पत्र आप यदि करके जाओगे ना तो पूरी गारंटी है, ठीक है। 75 नंबर में से 60 नंबर का पूरा दावा के साथ मैं बोल रहा हूँ कि 60 नंबर को तो आपको एग्जामिनर को हंसते हंसते देना पड़ेगा, ठीक है। यानी आपके स्कूल के टीचर ही आ जाएंगे अभी तो कॉपी और बोर्ड परीक्षाओं की भी अच्छे से तैयारी करने के लिए, ठीक है। ये चैनल पूरा क्लास 10th को फॉलो कर लीजिएगा, क्लास 10th का ही सिलेबस इस पर पढ़ाया जाता है। चलिए नाइन्टी सिक्स और फोर हंड्रेड फोर है, इसका एच सी एफ क्या होगा? तो देखिए इसका एच सी एफ होगा आपका 4 और एक्स स्क्वायर माइनस थ्री, इसका शून्य क्या है? तो देखिए इसका शून्य किस तरह से निकलेगा आपका, यहाँ पर घात 2 है, ठीक है, तो मैं लिख देता हूं मैं एक्स की घात 2 माइनस थ्री है इक्वल जीरो हो जाएगा। अब जैसे इसको उधर ले जाएंगे प्लस आ जाएगा, तो ये एक्स बराबर पे जाएगा एक बार प्लस में और एक बार माइनस में, ठीक है, अंडर रूट आएगा। क्यों आएगा? क्योंकि यहाँ पर घात 2 है तो घाटा दो हटाई करनी लगी, ये प्लस माइनस वाला आंसर यहाँ पर सही रहेगा। चलिए तो यहाँ से देखिए तीसरा यदि हम बात करें तो इसमें होगा आपका अनंता अनेक हल।
समीकरण x square plus x minus one is equal zero के मूलों की प्रकृति क्या होगी? देखिए इसके यदि हम मूल ज्ञात करेंगे, ठीक है, तो इसके मूल आएंगे वास्तविक और भिन्न। ज्ञात करके देख लेते हैं। यहाँ पर हमने लिखा B square minus four A C, ये फॉर्मूला होता है डी इक्वल, तो बी का जो मान है वो आ गया आपका एक की घात दो माइनस चार इंटू और ए यानी कि एक, एक इंटू माइनस एक, देख लीजिए। तो यहाँ पर एक तो ऐसा कैसा रहेगा, ये प्लस का हो जाएगा चार, तो तीन आएगा। तो मूल कैसे रहेंगे आपके, वास्तविक और भिन्न है, समान नहीं है, ठीक है, भिन्न रहेंगे पर वास्तविक तो है। ए पी दस सात चार का तीसवा पद, ये कौन सा है, तीसवा पद क्या है? अब इसका तीसवा पद हम यदि निकालेंगे तो ए पी का तीसवा पद निकालने के लिए ए थर्टीन लिखना पड़ेगा, इक्वल ए प्लस उनतीस टी लिखोगे। अब ए का मान है दस प्लस उनतीस इंटू और डी का मान कितना जाएगा, सात में से दस का जाएगा, माइनस का तीन बचेगा। अब यदि हम बात करें तो इसका जो आया उनतीस टी आ जाएगा आपका, देखिए दस हो गया ये और नौ तिया सत्ताईस हासिल आया कितना, तीन दूनी छः छः और नौ सत्ताईस हो गया, दो बज गया तो ये आ गया इतना। अब सतहत्तर बचेंगे इसमें से, ठीक है, उनतीस से सत्तासी होता है और दस घट गया तो माइनस का सतहत्तर आंसर निकलेगा। दो समरूप त्रिभुजों की भुजाओं का अनुपात चार अनुपात नौ है, तो इनके क्षेत्रफलों का अनुपात क्या होगा? क्षेत्रफल यानी कि भुजा घात दो, तो चार चौक हो गया सोलह और नौ का हो गया नौ नौ इक्यासी, यानी कि सोलह अनुपात इक्यासी इसका निकलेगा। अंडर रूट टू है जो एक तरह की क्या है, सब जानते हैं, ये अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय। दो बहुपदों का गुणनफल हम करेंगे तो वो भी बहुपद ही होगा। दो बहुपदों का जब गुणनफल करेंगे तो वो भी क्या होगा आपका, बहुपद होगा। समीकरण two x plus three y equal five, यदि एक्स इक्वल कितना है वन वाई है तो इसका मान कितना निकलेगा, ठीक है, तो वाई का जो मान है वो कितना निकल जाएगा आपका, यहाँ पर एक्स का मान वन है, ये यहाँ पर गलत लिख दिया, ये एक्स का मान वन है तो यहाँ पर करेंगे ये और उधर लेके जाएंगे तो दो एक करना हो जाएगा दो। ध्यान से देखो, यहाँ पर एक रखा, दो एक करना दो हो गया, दो उधर गया तो पाँच में से दो घट गया, तीन बच गया, तीन बटे में चला गया, इसलिए y का मान जो है वो निकल कर आ जाएगा एक। द्विघात समीकरण से मूल ज्ञात करने का सूत्र प्राचीन भारतीय गणितज्ञ ने दिया था, तो वो दिया था श्रीधराचार्य जी ने। त्रिघात बहुपद, त्रिघात बहुपद कौन सा है जिसमें तीन घात हो, तो ये पहला है यहाँ पर। रैखिक बहुपद किसे कहते हैं जिसमें एक घात हो, तो ये आपका दूसरा हो गया। द्विघात बहु समीकरण है x square minus one equal zero के मूल, तो ये देखिए यहाँ पर ये जो एक है उधर जाएगा तो प्लस का हो जाएगा, ठीक है, और अब जब घात दो उधर हटेगी तो ठीक है इधर करने लगेगी तो प्लस और माइनस वाला आंसर निकलेगा, ये तीन वाला है। द्विघात समीकरण x और कोमा में x माइनस तीन इक्वल जीरो के मूल होंगे। देखिए जब हम x दो दो बार दिए हैं तो हम दो बार लिख देंगे इनको, एक बार तो लिख देंगे x इक्वल जीरो और एक बार लिख देंगे x माइनस तीन इक्वल जीरो। तो देखिए इसका तो आंसर आया जीरो एक बार तो, और ये उधर जाके प्लस का हो गया, तो ये हो गया आपका चौथा। त्रिभुज समरूप कब होते हैं? समबाहु त्रिभुज समरूप होते हैं। और समांतर श्रेणी का जो एनवा पदों का योग होता है, तो देखिए यहाँ पर ये मिसप्रिंट है, गलत है, यानी कि इसका जो सही आंसर रहेगा ये गलत है आपका, और यहाँ पर लिखना है आपको एन पदों का योग है तो एस एन लिख देना है, एन बाई टू लिख देना है, ठीक है, और ब्रैकेट में आ जाएगा आपको ये एन बाई टू है, ठीक है, ये एन बाई टू और two a plus n minus one d, ठीक है, ये फॉर्मूला है किसका, एस एन का। यदि आप यहाँ से समझ नहीं पा रहे हैं तो ये यहाँ पर फॉर्मूला दिया गया है, ये ठीक है, ये लिखना है।
अब अगला बढ़ाते हैं, सत्य असत्य छांटने हैं, कौन से सत्य और कौन से असत्य। एक बटा करनी दो जो है एक परिमेय संख्या है, जिसमें अंडर रूट रहता है ना वो अपरिमेय होती है, तो ये आपका हो जाएगा असत्य। शून्य बहुपद की घात अपरिभाषित होती है, बिल्कुल सत्य बात है। दो चरणों में एक रेखिक समीकरण के अनेक हल होते हैं। दो चरणों में रेखिक समीकरण के अनेक हल होंगे, नहीं होंगे, ठीक है। यहाँ पर ये बात आपकी असत्य है क्योंकि उसके तो दो हल होंगे केवल। ए एक्स प्लस बी और इक्वल जीरो एक द्विघात समीकरण है। द्विघात समीकरण किन्हें कहते हैं पता है आपको? जिनकी घात दो नजर आए। ये तो रेखिक समीकरण है, इसलिए ये बात भी क्या हो गई आपकी आ सत्य हो गई। जब वर्ग समीकरण के दोनों मूल समान हो तो विविक्त कर इक्वल जीरो होता है, ठीक है, बिल्कुल राइट बात है। जब विविक्त कर जीरो आता है ना तभी दोनों मूल समान होते हैं। अब माइनस दो, दो और माइनस दो, फिर दो, फिर माइनस दो, एक समांतर श्रेणी है। अब देखो छप्पन, एक सौ छप्पन के अभाज्य गुणनखंड बताइए। सब जानते हैं यदि हम इसको अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे ना तो ये दो की घात तो तीन आएगा, गुणित तीन गुणित तेरह आएगा। रेखिक बहुपद की घात कितनी होती है भैया? एक होती है दादा, एक होती है। यदि दो संतरों और पांच सेवों का मूल्य सत्तर रुपये है तो इस स्थिति का रेखिक समीकरण बताइए। देखिए कितने संतरे हैं, पाँच, पाँच, दो संतरे, सॉरी दो संतरे और पांच सेब है। तो देखिए दो है तो दो एक्स लिख देना, प्लस पाँच है तो पाँच वाई लिख देना, इक्वल सत्तर रुपये। द्विघात समीकरण का जो मानक रूप होता है वो होता है A x square plus B x plus C equal zero. वर्ग समीकरण A x A sorry A x square C x plus B equal zero का मूलों का योग कितना निकलेगा? तो मूलों का जो योग निकलेगा वो निकल जाएगा आपका माइनस का, यहाँ पर देखिए इधर हम इधर माइनस चल जाएगा और ये सी उधर चल जाएगा, तो ये बनेगा आपका माइनस का बी बटा सी। और दसवें पद का मान ज्ञात करना तो दसवां ए टेन जैसा भी मैंने बताया तो वहाँ पर आपको फॉर्मूला लगा के उसी तरह इसका यदि फॉर्मूला निकालोगे तो आप ए सैंतालीस आएगा। अब यहाँ से देखिए आप, ठीक है, ठीक है, यदि चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना आप, ठीक है। ये दसवां क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल सा प्रश्न पत्र आपका रहेगा, घबराना नहीं है, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर तेरह है, इसके बाद में यहाँ से ये क्वेश्चन नंबर पंद्रह, यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर सोलह है, क्वेश्चन नंबर सत्रह, क्वेश्चन अट्ठारह है, ये क्वेश्चन नंबर इक्कीस।